हाय गाइस, कैसे हैं आप? मैं हूं मोनिका और आप देख रहे हैं मेरा चैनल Cook with Monika. दोस्तों, आज मैं चाय मसाले की रेसिपी लेके आई हूं, लेकिन ये आम चाय मसाला नहीं है। इससे आपकी Immunity बढ़ेगी, आपका जैसे जुकाम लगना, सर दर्द रहना, गला ख़राब होना, जितनी भी हमें तकलीफ़ें रहती हैं, मामूली दिखती हैं लेकिन वो धीरे धीरे बढ़ जाती है, उन्हें बिल्कुल ठीक करेगा और आपकी Immunity को बढ़ाएगा। तो देर नहीं लगाते, इस चाय मसाले को बना लेते हैं। इसमें मैं डाल रही हूँ इलायची, छोटी और बड़ी दोनों। तो हरी इलायची लिए मैंने एक बड़ा चम्मच भर के एक मुट्ठी ले सकते हैं और पाँच से छः दाने आप बड़ी इलायची के ले लीजिए। दोनों ही बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद हैं। और इस चाय मसाले में मुलट्ठी ज़रूर डालेंगे, मुलट्ठी और अदरक। ये सूखा अदरक है, बहुत आराम से मार्केट में मिलता है। आप क्या करें, मुलट्ठी के दो टुकड़े ले लें और अदरक भी इस तरह से थोड़ा सा ले लीजिए। इन्हें भी हम ऐड करेंगे। हमें गले की जितनी तकलीफ़ें होती हैं, हमारी चेस्ट में कंजेशन रहता है, उसे दूर करता है, Immunity बढ़ाता है। साथ ही दालचीनी ऐड करें, यानी सिनेमन स्टिक्स, ये भी आप ले लीजिए एक मुट्ठी भर के। इन्हें हम ऐड करेंगे, टेस्ट बढ़ाएंगी, लेकिन साथ ही ये खून को पतला रखती हैं और हमारी नसों की ब्लॉकेज को ठीक करती हैं। ऐड कर रहे हैं सौंफ, हाजमेदार होती है, कोई भी तकलीफ़ों में पेट से शुरू होती है, तो पेट की जितनी तकलीफ़ें होती है दूर करने के लिए सौंफ ज़रूरी है। तो आधा कप हम सौंफ ऐड करेंगे। दो छोटे चम्मच हम काली मिर्च ऐड कर रहे हैं। गले में खराश हो, किस तरह से एलर्जी वाली कफ होती है, हमें काली मिर्च से उससे बहुत राहत मिलती है। साथ ही मैं इसमें लौंग ऐड कर रही हूँ, वो भी इतनी ही क्वांटिटी में ऐड करूँगी। दो छोटे चम्मच आप लौंग ऐड कीजिए। लौंग में Immunity बढ़ाती है, टेस्ट बढ़ाती है, साथ ही आपको पेट की, गले की तकलीफ़ों में आराम रहेगा। तो हम दोनों को बहुत ज़्यादा नहीं, दो दो छोटे चम्मच ऐड करेंगे, स्वाद भी बढ़ेगा और चाय भी अच्छी लगेगी। और सबसे ज़्यादा ज़रूरी है सूखे तुलसी के पत्ते, उन्हें हम ऐड करेंगे। मेरे पास सूखे तुलसी के पत्ते नहीं हैं, आप तुलसी लगी है घर पर, उन्हें सुखाकर पीस कर ऐड कर सकते हैं। नहीं तो मैंने ग्रीन टी मेरे पास तुलसी के पत्तों वाली है, तो मैं तीन से चार टी बैग्स ऐड कर दूँगी। तुलसी दोस्तों कैसे भी बड़ी बीमारी हो, हमें बहुत फ़ायदा करती है। रोज़ दो से तीन पत्ते अगर हम तुलसी के ताज़े खा लें सुबह खाली पेट, तो हमें कोई भी बीमारी नहीं लगती। तो अगर हम चाय में ऐड कर देंगे तो सोचिए कितना फ़ायदा रहेगा। आप भूल भी जाएँ पत्ते खाना, आप चाय में ऐड कीजिए। अब हमने सभी चीज़ों को थोड़ा सा हल्का गर्म करना है, क्योंकि हम इन्हें पीसने वाले हैं। तो पीसने से पहले अगर हम हल्का सा ड्राई रोस्ट कर लेंगे, इससे क्या होगा, इनके फ्लेवर उभर कर आएंगे। दूसरा ये थोड़ी गर्म होकर कड़क हो जाएंगे। हम इसे मिक्सी में पीसेंगे ना तो बहुत जल्दी से अच्छी बारीक पिसाई हो जाएगी। तो इस तरह से आप कुछ चीज़ों को हाथ से दरदरा कूट कर या साबुत ऐड कीजिए। जैसे मेरे पास थोड़ी सी मुलट्ठी और अदरक है तो मैं ये साबुत नहीं ऐड कर रही हूँ। देखिए मैंने इन्हें इस तरह से थोड़ा सा इसे पाउंड कर दिया है, कूट दिया है। अभी हल्का ड्राई रोस्ट कर रही हूँ, दो से चार मिनट कीजिए, कुछ तेल वगैरह नहीं डालना है, सूखा भूनना है। तो इसे मैं भून रही हूँ, बहुत अच्छी खुशबू आनी शुरू हो गई है। बस इन्हें इस तरह से भूनिए, जब ये थोड़ा सा गर्म होके कड़क हो जाए, हमारी जो सौंफ है थोड़ी सी भुन जाए तो हमें पीस लेंगे। देखिए हमारा ये बहुत अच्छे से गर्म हो गए हैं, इतने गर्म है कि मैंने मिक्सी में पीस सकती हूँ, बहुत ज़्यादा नहीं तपा लेना, हल्का कड़क गर्म कीजिए।
मिक्सी के जार में डालिए, पीसिए। और ये तुलसी है, इसे भूनने की ज़रूरत नहीं थी, इसे मैं यूँ ही डाल रही हूँ। तो आप तीन से चार छोटे चम्मच पिसी हुई तुलसी जो होती है, सूखी पिसी या साबुत कैसे पत्ते डालिए और मिक्सी में डाल के पीस दीजिए। देखिए मैंने बड़ा जल्दी से इन्हें फटाफट पीस लिया, थोड़ा थोड़ा करके पीसे, सारी चीज़ों को साथ में नहीं पीस सकते, थोड़ा सा डालिए। तीन से चार बैचेज में आप हमारे चाय मसाले को पीस लीजिए। देखिए चाय हम दिन में दो से तीन बार पी लेते हैं, इस तरह से जब आप कुछ अच्छी चीज़ काढ़ा बनाकर पियेंगे नहीं पी जाएगी। चाय में डाल देंगे ना तो आपको पता भी नहीं चलेगा, आप पी लेंगे। सारे चाय मसाले को मैंने पीस लिया है, मैं इसे मिक्स कर रही हूँ क्योंकि हमने इसे बार बार बैचेज में पीसा है, तो चाहती हूँ कि सारे इंग्रेडिएंट्स इक्वली आपस में मिक्स हो जाएं। तो इन्हें मिक्स कर लीजिए और इसे किसी अच्छे सूखे ड्राई कंटेनर में रख लीजिए, प्लास्टिक की डिब्बे में रख लीजिए। चाय बनाएं, इसे चाय में आप जब पत्ती डालें साथ में डाल लें। जैसे आप चाय बनाते हैं बनाइए। देखिए मैंने पत्ती डाली, अब साथ ही मैं थोड़ा सा चाय मसाला डाल रही हूँ। मैं एक कप चाय में मैंने बहुत थोड़ा सा एक चौथाई चम्मच डाला है, छोटा चम्मच यानी टी स्पून का चौथा हिस्सा। तो ये मैं इसे इसे डालने के बाद इसे आप दो मिनट के लिए प्लेट से ढक दीजिए ताकि इसके सारे जो गुण हैं वो चाय में आ जाएं। तो इसे दो मिनट ज़रूर ढककर रखिए ताकि बहुत अच्छे से हमारी चाय बन जाए। देखिए हमारी चाय बन गई और इसे पीने में आपको मज़ा आ जाएगा। बहुत ही ज़्यादा स्वाद चाय है, इसमें न सिर्फ ये स्वाद है बल्कि गुणों से भरपूर है, बहुत ज़्यादा अच्छी है। जितना मैंने सोचा था उससे अच्छी है। इसमें मुलट्ठी है, अदरक है, इसमें हमने लौंग डाली है, काली मिर्च डाली है। आप सोच ही सकते हैं कितनी अच्छी ये चाय हमारी बनी है। हमें अलग से कुछ नहीं करना, ऐसे Immunity बढ़ाने के लिए आप चाय मसाला बनाइए, बड़ी बड़ी बीमारियों को आप कर दीजिए बाय बाय। और ये रेसिपी आपने देख लिया तो प्लीज़ ज़रूर बनाइएगा, आपको अच्छी लगे तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। साथ ही वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।